Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं बनाऊंगी एक कप मखाने और थोड़ी सी चीनी के साथ बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी। तो ये मिठाई फटाफट से बनती है और आपके बजट में है और एकदम मुंह में घुल जाने वाली। तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं, त्योहारों पे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें एक कढ़ाई लेनी है और बहुत ही कम, बस इतना सा घी इसमें लगेगा। तो ये करीब एक छोटा चम्मच घी है और बस इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसके साथ ही हम अपने मखानों को रोस्ट कर लेंगे। तो अगर आपको क्रिस्पी मखाने चाहिए तो आप घी के साथ रोस्ट करें और अगर आप इसे ड्राई रोस्ट करेंगे ना तो भी ये रोस्ट हो जाएंगे, बट वो इसमें क्रिस्प और क्रंच नहीं आएगा। तो इसीलिए बहुत थोड़े से घी के साथ हमें इन मखानों को रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हीट को आप लो रखें, लो हीट पे हमें इन्हें कंटिन्यू चलाते हुए इस तरह से रोस्ट कर लेना है। और करीब दो से तीन मिनट में मखाने देखिए इस तरह से मैश हो जाएंगे, इस तरह से टूटने लगते हैं। तो आप समझना ये रोस्ट हो गए हैं। बस हमें इन्हें हटा लेना है, बहुत ज़्यादा इनका कलर डार्क नहीं करना है। तो इन्हें हम प्लेट में रख लेंगे और बस इनको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। तब तक हम उसी कढ़ाई में करीब एक कप चीनी ऐड करेंगे और एक कप चीनी के साथ हमें आधा कप पानी ऐड करना है और यहाँ हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो अच्छे से इसको मिला देते हैं और आप चाहें तो आप इस चाशनी में थोड़ा सा इलायची पाउडर या फिर आप केसर के धागे भी इसमें डाल सकते हैं। तो जो भी फ्लेवर आपको पसंद है इसमें डाल सकते हैं। थोड़ा सा अगर गुलाब जल पसंद है तो वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नहीं ऐड किया है कुछ भी। तो अच्छे से हम अपनी जो चीनी है इसको मिक्स करते जाएंगे और यहाँ पे देखिए चीनी हमारी घुलने लगी है। तो हम इसकी चाशनी बना लेते हैं फटाफट। चाशनी भी हमारी बहुत ही जल्दी बन जाएगी, करीब तीन मिनट में आपकी चाशनी बन के तैयार हो जाएगी। हीट को लो टू मीडियम रखिए और बस इसको हम बनने देते हैं। तो जब तक हमारी चाशनी बन रही है तब तक हम यहाँ पे देखिए जो हमारे मखाने हैं ये ठंडे हो चुके हैं। तो इन्हें हमें डाल देना है ग्राइंडर जार में और इन्हें हमें पीसना है। तो अगर आप ये मखाने घी के साथ थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे तो मखाने आपके अच्छे से पीस जाते हैं। तो अभी देखिए मैंने यहाँ पे लिया है करीब आधा कप से थोड़ा सा कम है ये मिल्क पाउडर। तो मिल्क पाउडर टोटल ऑप्शनल है, अगर आपको थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर चाहिए मिठाई में तो आप मिल्क पाउडर ऐड करें, वरना मिल्क पाउडर की जगह आप मलाई भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पे ऐड किया है आधा कप नारियल का बुरादा, डेसिकेटेड कोकोनट। बस इन तीनों चीज़ों को हम ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो हमारी चाशनी है करीब तीन मिनट हो चुके हैं चाशनी को पकते हुए। और यहाँ पे देखिए इसका टेक्सचर आप देख रहे हैं ना, इस तरह से हो गया है। तो हम यहाँ पे इसे चेक कर लेते हैं। तो हमें एक तार की चाशनी चाहिए और देखिए अभी इसमें तार नहीं बन रहा है, तो बस हमें इसको थोड़ी देर के लिए और कुक कर लेना है।
तब तक हम यहाँ पे एक जो हमारी ट्रे है जिसमें आप इस मिठाई को जमाएँ तो उस ट्रे को हम घी से ग्रीस कर लेते हैं ताकि मिठाई आसानी से निकल आए। तो आप कोई प्लेट ले सकते हैं, कोई थाली भी ले सकते हैं। अगर ट्रे है तो ट्रे भी ले सकते हैं, अच्छे से इसको ग्रीस करके रख लीजिए। तो अभी देखिए यहाँ पे जो हमारी चाशनी है इस तरह से बन चुकी है। देखिए आप देख रहे हैं ना, एक तार बन रहा है, चाशनी भी बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो इस तरह से हम इसको चेक कर सकते हैं। तो एक तार बन रहा है तो बस हमें चाशनी को बस इतना ही पकाना है। तो अब हम इसमें फटाफट से ये वाला मिक्सचर ऐड कर देते हैं मखाने वाला, और अच्छे से इसको हम मिला देते हैं, क्योंकि ये काम आपको बहुत ही जल्दी करना है, वरना जो मिठाई है आपकी बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगी और ये कढ़ाई में ही जम जाएगी। तो इसलिए इसको फटाफट से मिक्स कर दें और यहाँ पे हीट को आप बंद कर दें। तो हीट को मैंने ऑफ़ कर दिया है और अच्छे से हम इसको मिला देते हैं। कंटिन्यू चलाते रहें और बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर देना है। थोड़ी देर में जो हमारा ये मिक्सचर है थोड़ा सा गीला हो जाएगा, मतलब अभी आपको ड्राई लग रहा है, जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना ये थोड़ा सा गीला हो जाएगा। देखिए इस तरह से। तो अभी हमने गैस को ऑफ़ ही रखा है और बस इसको हम लगातार चला रहे हैं। तो यहाँ पे जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना तो हम यहाँ पे हीट को ऑन करेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे चाशनी का ध्यान रखें, अगर आपकी चाशनी बहुत ज़्यादा कुक हो जाएगी, बहुत ज़्यादा पक जाती है ना, तो मिठाई बहुत ही कड़ी हो जाती है। तो बस एक तार की चाशनी चाहिए और हमें इसको इस तरह से पका लेना है। देखिए जो मिक्सचर है पैन को छोड़ने लगा है, तो इतना ही हमें इसे पकाना है। और अब हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा पोर्शन लेते हैं। अब ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो अभी इसको हम एक बाउल में रख देंगे। थोड़ी देर के बाद हम इसको चेक करेंगे। अगर आपका जो मिक्सचर है थोड़ा सा जमने जैसा हो गया है ना, एक गोली जैसी बन रही है, तब तक हम इसको अच्छे से पकाएंगे। तो इसको तब तक चलाते रहेंगे। पैन अभी गर्म है, गैस की हीट को आप यहाँ पे लो रखें। और देखिए यहाँ पे जो हमारा मिक्सचर है इस तरह से गोली जैसी बन रही है, लड्डू जैसा बन रहा है, तो इसका मतलब हमारा जो मिक्सचर है एकदम जमने लायक है। तो बस इसको हम अब चलाना बंद कर देंगे, थोड़ा सा मिक्स करते जाएंगे क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म है। हीट को आप ऑफ़ कर दें और बस इसको हम हटा लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, वरना इसका कलर भी डार्क हो जाएगा और मिठाई हमारी बहुत ही ज़्यादा फिर कड़ी हो जाएगी, हार्ड हो जाती है। तो बस इसको हम हटा लेंगे और ये वाला मिक्सचर हम डाल देते हैं हमारी ट्रे में जो ग्रीस करके रखी थी। तो ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा फटाफट बन जाती है। तो आप इस मिठाई को पंद्रह से बीस मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो अब फटाफट से इसको हम थोड़ा सा इस तरह से स्प्रेड कर देते हैं। और यहाँ पे आप स्पेचुला का यूज़ करें क्योंकि ये जो मिक्सचर है ना बहुत ही ज़्यादा गर्म है। स्पेचुला में थोड़ा सा घी लगा लें तो ये चिपकेगा नहीं और अच्छे से हम इसको फैला पाएंगे। तो देखिए इसको हम थोड़ी सी पतली लेयर फैलाएंगे, थोड़ा सा इसको हम इस तरह से डेकोरेट कर देते हैं। थोड़ा सा पिस्ता बादाम से इस तरह से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि इसमें ये अच्छे से सेट हो जाएं। और बस इसको हम फ्रिज में रख देते हैं करीब दस से पंद्रह मिनट के लिए।
तो मैंने इसको फ्रिज से निकाल लिया है और मिठाई हमारी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो आप चाहें तो आप इसको रूम टेम्परेचर पे ही छोड़ सकते हैं, ये करीब आधे घंटे में सेट हो जाए। और देखिए फटाफट से बनने वाली हमारी मिठाई बहुत ही अच्छी से सेट हुई है और इसका जो टेक्सचर है और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो जिसे भी खिलाएंगे वो ज़रूर पूछेगा आपने कैसे बनाई है। तो आप इसको नारियल और makhana का पाक भी बोल सकते हैं और makhana barfi भी बोल सकते हैं। और makhana बहुत ही हेल्दी होते हैं, कैल्शियम फाइबर से भरपूर होते हैं। तो आप इसे बनाइए, आप इसे त्यौहार के बिना भी बना सकते हैं और बच्चों के लिए बनाइए। तो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स में और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही मुझे फीडबैक में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती हैं। Thank you.